नमस्कार दोस्तों, मैं Shubham Sharma पेश हूं आपके सामने लेकर आज बेहद खास वीडियो। और आज का वीडियो मेरा डिजाइन है class10 के बच्चों के लिए, वेदर वो cbse बोर्ड के हो या यूपी बोर्ड के हो, इट डजेंट मैटर। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आपकी यूपी बोर्ड और cbse बोर्ड दोनों की डेट शीट आपकी आ चुकी हैं और दोनों डेट शीट के आधार पर आपके जो एग्जाम है वो फरवरी से स्टार्ट हो रहे हैं। तो बड़ा क्रूशियल टाइम इस समय आपके पास बच रहा है, दिसंबर और जनवरी, सिर्फ ये दो महीने आपके पास हैं जिसमें आपको अपने हर टॉपिक को रिवाइज भी करना है, हर टॉपिक से गो थ्रू भी जाना है और हर टॉपिक के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और प्रीवियस ईयर के पेपर्स को भी लगाना है। यानी कि समय बहुत कम है, चीज़ें बहुत ज़्यादा हैं और इसी में मैं आपका साथ देने के लिए लेकर आया हूँ ये वीडियो जो मैंने स्पेशली डिज़ाइन किया है, जिसमें मैं आपको बहुत कम समय में आपको पूरे चैप्टर की समरी यहाँ पर समझाने वाला हूँ, जिससे आपको टॉपिक समझने में, टॉपिक के क्वेश्चन करने में आसानी हो। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं। हमारा आज के टॉपिक का नाम है magnetic effect of electric current. ठीक है, करंट के थ्रू हम मैग्नेटिक इफेक्ट को आज समझेंगे। और मेरे बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो मेरे बारे में आप सभी जानते हैं, मैं Shubham Sharma हूँ। AMBITION ACADEMY Hapur मेरी एक कोचिंग है जो संस्था हापुड़ में ही चलती है। ठीक है, ऑफलाइन सेंटर हापुड़ में है, बाकी ऑनलाइन हमारा ये चैनल है। काफ़ी टाइम से वीडियो नहीं आ रही थी, उसके पीछे थोड़े पर्सनल इश्यूज थे, दैट्स वाई वो थोड़ा सा हमारा लेट वीडियो हुआ है। लेकिन आइए हम इधर उधर की बातें ना करके सीधा अपने टॉपिक की तरफ आते हैं। तो हमारा चैप्टर है magnetic effect of electric current. पहले हम समझते हैं कि मैग्नेट होती क्या है। देखिए, आपने सभी ने मैग्नेट देखी भी है और मैग्नेट के बारे में आप जानते भी हैं, बट अगर हम मैग्नेट के प्रॉपर्टीज के बारे में समझें तो हमें उस चैप्टर में, इस वाले चैप्टर में आपको बहुत सारी चीजें सीखने को मिलेंगी। अगर मैं मैग्नेट की बात करूं तो मैग्नेट एक ऐसा ऑब्जेक्ट है जो आयरन से बनी हुई, कोबाल्ट से बनी हुई या निकल से बनी हुई चीजों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करती है। ठीक है, यानी कि मैग्नेट ना केवल लोहे की चीजों को अट्रैक्ट करती है बल्कि वो कोबाल्ट की बनी हुई चीजों को, निकल की बनी हुई चीजों को भी अपनी तरफ अट्रैक्ट करती है। ठीक है, अगर हम मैग्नेट की बात करें तो मैग्नेट आपकी डिफरेंट टाइप्स की मैग्नेट आपको मार्केट में मिलेंगी। ठीक है, अगर हम बात करें तो मैग्नेट के दो पोल होते हैं, एक नॉर्थ पोल होता है और एक साउथ पोल होता है। सेम ऐसे ही जैसे चार्जेस दो तरीके के होते हैं, एक पॉजिटिव चार्ज एक नेगेटिव चार्ज। सेम ऐसे ही मैग्नेटिक में, मैग्नेट में भी दो ही पोल होते हैं, एक कहलाता है नॉर्थ पोल और एक कहलाता है आपका साउथ पोल। ठीक है, एक कहलाता है south pole. Properties of magnet में अगर हम बात करें तो हमारी जो मैग्नेट होती है, जब हम मैग्नेट को कभी भी दीवार, आप ऐसा करिए दीवार पे आप मैग्नेट को एक धागे से बांध के टांग दीजिए, आप देखेंगे जब ये मैग्नेट सस्पेंडेड होगी फ्रीली, जब ये वापस अपने फ्रीली मोशन में रहेगी तो उस समय मैग्नेट का जो पोल होगा, यानी कि मैग्नेट का जो एक्सिस होगा, वो पूरा का पूरा नॉर्थ और साउथ की तरफ लाई होगा। ठीक है, अब मैग्नेट नॉर्थ और साउथ की तरफ ही क्यों सस्पेंडेड रही, वो ईस्ट और वेस्ट की तरफ सस्पेंडेड क्यों नहीं रही? तो इस राज पे से भी पर्दा थोड़ी देर में उठाएंगे। फिलहाल हम समझते हैं कि जब मैग्नेट को आप सस्पेंडेड करते हैं तो वो नॉर्थ साउथ डायरेक्शन की तरफ ही आपकी रेस्ट में रहती है।
मैग्नेट का यूज कहाँ कहाँ करते हैं आप? मैग्नेट का यूज आप रेफ्रिजरेटर में कर सकते हैं, रेडियो या स्टीरियो स्पीकर्स में कर सकते हैं, कैसेट प्लेयर्स में कर सकते हैं, बच्चों के खिलौनों में होता है, hard disk, floppy of computer, इन सब के अंदर मैग्नेट का इस्तेमाल है। मैग्नेट का जो स्कोप है वो वास्ट स्कोप है, बहुत जगह मैग्नेट का इस्तेमाल किया जाता है। डिफरेंट टाइप्स ऑफ मैग्नेट यहाँ पर आपने देख रखी हैं। देखिए होर्सशू मैग्नेट, इसको हम होर्सशू मैग्नेट इसलिए कह रहे हैं, हम इसको यू टाइप मैग्नेट भी कह सकते हैं और हम इसे होर्सशू मैग्नेट भी कहते हैं। जो घोड़ा होता है, घोड़े की जो नाल होती है, यानी कि जो उसके पैरों के नीचे लगाई जाती है, वो कुछ इस तरह की ही होती है, ठीक है। और यू भी इसी तरह का होता है, तो आप इसे यू टाइप मैग्नेट भी कह सकते हैं और घोड़े की नाल जैसी भी कह सकते हैं, इसलिए इसका नाम होर्सशू मैग्नेट है। अगर मैग्नेट गोल तरीके की होगी, ये आपने बेसिकली देखी है, सभी ने देखी है, गोल वाली जो मैग्नेट होती है हम उसे रिंग मैग्नेट बोलते हैं, ठीक है। यू टाइप मैग्नेट वही हो गई जो अभी मैंने होर्सशू मैग्नेट में भी बताया। दूसरी बात, अगर हम बार मैग्नेट की बात करें तो जो हमारी रेक्टेंगल शेप की मैग्नेट होती है उसको हम बार मैग्नेट कहते हैं, और अगर सिलेंडर की शेप की हुई तो वो सिलेंड्रिकल मैग्नेट हो जाएगी। यानी कि जिस तरह का यूज होगा उस तरह की मैग्नेट हमें आवश्यकता पड़ेगी, ठीक है। सिंपल सी बात यह है। फिर दोबारा से समझ लो, मैग्नेट वो है जो आयरन या कोबाल्ट या निकल की बनी हुई चीजों को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लेती है। जब मैग्नेट को हम फ्रीली सस्पेंड करते हैं तो वो नॉर्थ और साउथ की डायरेक्शन की तरफ रेस्ट में आ जाती है। नॉर्थ और साउथ में ही क्यों आती है, उस चीज को भी मैं आपको समझाऊंगा थोड़ी देर में। मैग्नेट की प्रॉपर्टीज क्या है? अगर हम मैग्नेट की प्रॉपर्टीज की बात करें तो मैग्नेट की प्रॉपर्टीज हमारी होती हैं, पहली चीज यही है कि मैग्नेट जो सस्पेंड होगी वो हमेशा नॉर्थ और साउथ डायरेक्शन की तरफ होगी, ठीक है। दूसरी बात क्या है, मैग्नेट का जो पोल होगा वो दो पोल होते हैं, ठीक है। पहला पोल कहलाता है साउथ पोल और दूसरा पोल कहलाता है आपका नॉर्थ पोल। तीसरी सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी ये है कि जो मैग्नेट के लाइक पोल्स होंगे, यानी कि एक जैसे जो पोल होंगे वो कभी भी एक दूसरे की तरफ अट्रैक्ट नहीं होंगे, बल्कि वो एक दूसरे से दूर भागेंगे, यानी कि रिपेल करेंगे। यानी कि अगर ये मैग्नेट है, ठीक है, या आप ऐसा समझें कि हमने यहाँ पर एक मैग्नेट ली है छोटी सी, ठीक है, इस मैग्नेट पर इधर नॉर्थ पोल है, एक हमने दूसरी मैग्नेट ली जिस पर इधर भी नॉर्थ पोल है, दोनों पोल अगर सेम हुए तो दोनों पोल एक दूसरे की तरफ आएंगे नहीं, बल्कि एक दूसरे से दूर भागेंगे। ऐसा होता है जैसे चार्जेस में भी आपने पढ़ा होगा कि पॉजिटिव पॉजिटिव चार्ज एक तरफ अट्रैक्ट नहीं हो सकता और नेगेटिव नेगेटिव चार्ज एक तरफ अट्रैक्ट नहीं हो सकता। सिमिलर मैग्नेट की भी प्रॉपर्टीज ऐसी ही होती हैं। मैग्नेट में भी यही है कि नॉर्थ पोल नॉर्थ पोल की तरफ नहीं आता और साउथ पोल साउथ पोल की तरफ नहीं आता, ठीक है। नॉर्थ पोल नॉर्थ पोल से अट्रैक्ट नहीं होगा और साउथ पोल साउथ पोल से अट्रैक्ट नहीं होगा। क्यों? क्योंकि हमारे लाइक पोल्स कभी भी एक दूसरे के साथ अट्रैक्ट होते ही नहीं है। ये आपने घर में भी करके देखा है, आपने ऐसी नॉर्थ, आपने रिंग टाइप मैग्नेट ली होगी और जब आप उसको सिमिलर पोल से मिलाने की कोशिश करते हैं तो वो मिलती नहीं है, वो एक दूसरे से दूर भागती हैं। जैसे ही आप उसका साइड बदल देते हैं किसी एक मैग्नेट का, तुरंत वो एक दूसरे की तरफ अट्रैक्ट हो जाती हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हमारे लाइक पोल्स हमेशा रिपेल करेंगे, जबकि जो अनलाइक पोल्स होंगे वो हमेशा अट्रैक्ट कर जाएंगे। यानी कि अगर एक मैग्नेट का नॉर्थ पोल है और दूसरी मैग्नेट का साउथ पोल है तो ये हमेशा एक दूसरे की तरफ क्या हो जाएंगे, अट्रैक्ट हो जाएंगे। ठीक है, ये मैग्नेट की प्रॉपर्टीज हैं। तो मैग्नेट की प्रॉपर्टीज आपने समझी। मैग्नेट के दो पोल हैं, north pole south pole. Magnet का जो नॉर्थ पोल है वो नॉर्थ पोल के साथ अट्रैक्ट नहीं होता, साउथ पोल साउथ पोल के साथ अट्रैक्ट नहीं। अट्रैक्शन केवल एक ही केस में होता है जब नॉर्थ पोल साउथ पोल के पास आए या साउथ पोल नॉर्थ पोल के पास आए। ठीक है, तो this is the properties of magnet. तीसरी चीज मैंने आपको ये भी समझाई कि जब आप मैग्नेट को दीवार से टांग कर और थोड़े समय के लिए छोड़ दो तो मैग्नेट आपके नॉर्थ और साउथ डायरेक्शन में आ जाएगी। जैसे ये अर्थ है, ठीक है, अगर आप अर्थ की डायरेक्शन देखें तो यहाँ पर अर्थ का ईस्ट होता है, यहाँ पर अर्थ का वेस्ट होता है, अप साइड आपका अर्थ का नॉर्थ पोल होगा और डाउन में आपका साउथ पोल होगा। जब हम किसी भी मैग्नेट को टांग कर छोड़ते हैं तो मैग्नेट कुछ समय बाद नॉर्थ और साउथ की तरफ इस तरीके से लाई कर जाती है। ठीक है, प्योर सीधी नहीं होगी, कुछ इंक्लाइनेशन होगा, कुछ एंगल पर होगी। ठीक है, अब ऐसा इसलिए होता है क्योंकि ऐसा माना जाता है ये जो हमारी पृथ्वी है, ये जो हमारी अर्थ है, इसके बहुत कई किलोमीटर नीचे एक बहुत बड़ी मैग्नेट दबी हुई है। ठीक है, और उससे बड़ी मैग्नेट इस अर्थ पे है ही नहीं, यानी कि पृथ्वी के पास ही पृथ्वी की सबसे बड़ी मैग्नेट है। ठीक है, अब ये जो मैग्नेट आपकी अंदर दबी हुई है अर्थ के अंदर, ये मैग्नेट जो दबी हुई है वो आपके नॉर्थ और साउथ की तरफ ही दबी हुई है। तो इसकी वजह से जितनी भी मैग्नेट आपका सस्पेंडेड फ्रीली आप करते हैं वो सब नॉर्थ और साउथ की तरफ ही लाई हो जाती है, क्योंकि मैग्नेट जो अर्थ की है वो भी नॉर्थ और साउथ की तरफ ही दबी हुई है। ठीक है, वो ईस्ट और वेस्ट की तरफ डायरेक्शन में नहीं है, वो नॉर्थ और साउथ की तरफ डायरेक्शन में है। दैट्स वाई ऐसा होता है। अब आप सोचिए अर्थ का अगर ज्योग्राफिकल नॉर्थ पोल यहाँ पर है तो इस मैग्नेट का नॉर्थ पोल तो यहाँ हो ही नहीं सकता, क्योंकि अभी मैंने पढ़ाया कि सेम पोल तो कभी अट्रैक्ट होंगे ही नहीं। तो इसका मतलब है कि अर्थ का जिस तरफ ज्योग्राफिकल नॉर्थ पोल होगा, मैग्नेट का उस तरफ हमेशा साउथ पोल जाएगा, क्योंकि केवल नॉर्थ पोल साउथ पोल में ही अट्रैक्शन हो सकता है। दैट्स वाई मैग्नेट इसकी तरफ रही है। ऐसे ही अर्थ का जिधर ज्योग्राफिकल साउथ पोल होगा उधर मैग्नेट का हमेशा नॉर्थ पोल होगा। तो आप ये बात याद रखना कि अर्थ के ज्योग्राफिकल नॉर्थ पर मैग्नेट का साउथ पोल है और अर्थ के ज्योग्राफिकल साउथ पर मैग्नेट का नॉर्थ पोल है, क्योंकि हम प्रॉपर्टीज पढ़ चुके हैं कि unlike poles always attract each other. ठीक है, दैट्स वाई ऐसा हो रहा है। और इसलिए अर्थ की मैग्नेट की वजह से ही जो आप मैग्नेट टांग कर छोड़ रहे हो वो बार बार नॉर्थ और साउथ की तरफ ही सस्पेंडेड हो जाती है। ठीक है, आगे आते हैं। इसके बाद बात करते हैं magnetic field की। अब देखो magnetic field ऐसा फील्ड है जो आपको दिखेगा नहीं, सिर्फ आप उसको इमेजिन करोगे। आपने देखा होगा जब आप किसी एक मैग्नेट के क्षेत्र को देखना चाहते हैं जिसे आप देख नहीं सकते, सिर्फ महसूस कर सकते हैं। जैसे ये मैग्नेट का आपका फील्ड है, अब हमने इस फील्ड में कोई यहाँ पर लोहे की कील रख दी, ये हमारी मैग्नेट है। कौन सी मैग्नेट है? तो ये रिंग टाइप मैग्नेट है, ठीक है, क्योंकि ये गोल मैग्नेट है। अब हमने क्या करा, कील यहाँ पर रखी, यानी कि आयरन नेल यहाँ पर रखी, तो अगर ये मैग्नेट के फील्ड में होगी तो आयरन नेल इस मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट हो जाएगी। अगर मैं इस आयरन नेल को यहां रखता, अब यहां तक तो इस मैग्नेट का फील्ड ही नहीं है, तो क्या यहां से अट्रैक्शन होता? तो बिल्कुल नहीं। तो यानी कि जहां जिस क्षेत्र तक मैग्नेट अपने ऑब्जेक्ट को अट्रैक्ट करने की क्षमता रखती है या रिपेल करने की क्षमता रखती है, उसी फील्ड को हम हमेशा magnetic field बोलते हैं। यही वो मैग्नेट का क्षेत्र है जहां तक वो मैग्नेटिक फोर्स लगा सकती है और मैग्नेटिक फोर्स के थ्रू या तो वो अट्रैक्ट कर सकती है या फिर वो रिपेल कर सकती है, दोनों चीजें कर सकती है। भाई सेम पोल मिलेगा तो रिपेल कर देगी और डिफरेंट पोल मिलेगा तो अट्रैक्ट कर लेगी। ये तो हमने प्रॉपर्टीज पढ़ी ली और यही डेफिनेशन में लिखा हुआ है। The area around a magnet, जहां पर मैग्नेटिक फोर्स लगता है उसी को magnetic field कहा जाता है, क्योंकि जहां तक फील्ड होगा वहां तक मैग्नेटिक फोर्स होगा, ठीक है। और अगर हम बात करें तो इसकी डायरेक्शन भी होती है और मैग्नीट्यूड भी होता है। देखो magnetic field का मैग्नीट्यूड तो होगा ही होगा कि कितना मैग्नीट्यूड है उसका, यानी कि उसके कितना magnetic field है। और डायरेक्शन की बात करें तो डायरेक्शन भी होती है magnetic field की, तभी तो आपको पता है कि magnetic field यहाँ तक चल रही है। तो इसलिए magnetic field कैसी वेक्टर क्वांटिटी है, कैसी क्वांटिटी है? वेक्टर क्वांटिटी है। हमारी दो क्वांटिटी होती हैं, एक हमारी वेक्टर क्वांटिटी होती है और एक हमारी स्केलर क्वांटिटी होती है। वेक्टर क्वांटिटी वो क्वांटिटी होती है जिसमें मैग्नीट्यूड भी होता है और जिसमें डायरेक्शन भी होती है। मैग्नीट्यूड का मतलब है आपको उसकी वैल्यू भी पता है और डायरेक्शन का मतलब है आपको उसकी डायरेक्शन भी पता है। स्केलर में आपको सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड पता होता है पर डायरेक्शन पता नहीं, ठीक है। अगर आप स्केलर में एग्जाम्पल दें तो स्केलर का एग्जाम्पल आपका स्पीड हो सकता है। स्पीड ऐसी क्वांटिटी है जो स्केलर क्वांटिटी है, क्योंकि स्पीड की सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड तो होगा बट इसकी डायरेक्शन नहीं होगी। अगर आप वेक्टर क्वांटिटी में डायरेक्शन, अगर आप एग्जांपल लेना चाहते हैं तो वेलोसिटी कह सकते हैं। अब वेलोसिटी और स्पीड में अंतर क्या है? आप सोचोगे एक ही होती है, नहीं जी एक नहीं होती। स्पीड का जो फॉर्मूला होता है वो डिस्टेंस अपॉन टाइम होता है, जबकि वेलोसिटी का जो फॉर्मूला होता है that is displacement upon time. और डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट दोनों अलग अलग क्वांटिटी है। डिस्टेंस आपकी एक्चुअल पाथ होता है, जबकि डिस्प्लेसमेंट आपका शॉर्टेस्ट पाथ होता है, ठीक है। जैसे मैंने आपसे कहा कि ये आपका घर है और ये आपका स्कूल है, ठीक है। अब घर से स्कूल जाने के रास्ते कितने हो सकते हैं? आप कहोगे मैं ऐसे भी होता हुआ जा सकता हूँ, इस तरीके से भी होता हुआ जा सकता हूँ, ठीक है, मैं ऐसे भी होता हुआ जा सकता हूँ। पर मैं आपसे पूछूं सबसे छोटा रास्ता कौन सा है? आप कहोगे सबसे छोटा रास्ता ये है। तो जो सबसे शॉर्टेस्ट पाथ होता है उसको डिस्प्लेसमेंट कहा जाता है। लेकिन जो टोटल पाथ कवर्ड होता है, यानी कि बॉडी जितना चली हुई होती है इस स्कूल तक पहुंचने के लिए, दैट इज द डिस्टेंस, ठीक है। और डिस्टेंस भी आपकी स्केलर क्वांटिटी होती है, क्योंकि आपको डिस्टेंस ये तो पता है कौन किसकी कितनी दूरी है, लेकिन उसकी डायरेक्शन क्या होगी ये आपको नहीं पता, जबकि डिस्प्लेसमेंट में पता है। भाई छोटा रास्ता उसी को तो पता होगी जिसको डायरेक्शन पता होगी, ठीक है। आपको एक जगह से दूसरी जगह जाना है, आप उसका शॉर्टकट तभी तो मारोगे जब आपको उसकी डायरेक्शन पता है। तो बस ऐसे याद रख लो। इसलिए वेलोसिटी आपकी वेक्टर क्वांटिटी होती है और स्पीड आपकी स्केलर क्वांटिटी।
ठीक है। और magnetic field की बात करें तो magnetic field वो क्षेत्र जहां तक मैग्नेट अपना मैग्नेटिक फोर्स लगाता है। इसके बाद अगली चीज आती है magnetic field lines. अब मैग्नेट के, अ, जो फील्ड है, जो magnetic field है, उससे क्या निकलेंगी? Magnetic field lines. आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैंने डायग्राम के थ्रू भी आपको समझाया है। ये आपका नॉर्थ पोल है मैग्नेट का, ये आपका साउथ पोल है। तो magnetic field lines की पहली प्रॉपर्टी ये होती है कि magnetic field लाइन कभी भी एक दूसरे को नहीं क्रॉस करती, यानी कि नॉर्थ पोल से साउथ पोल के लिए, जैसे ये मैग्नेट हो गई, ठीक है, इसके दो ही पोल होंगे, नॉर्थ पोल और साउथ पोल। तो हमारी जो magnetic field lines होती हैं वो हमेशा नॉर्थ पोल से साउथ पोल की तरफ जाती हैं और इंटरनली वो साउथ पोल से नॉर्थ पोल की तरफ आती हैं। ठीक है, आपको याद रखना है कि कन्वेंशनली ऐसा ही होता है कि नॉर्थ पोल से साउथ पोल की तरफ magnetic field लाइन जाती हैं और इंटरनली या इनसाइड द मैग्नेट उनकी जो डायरेक्शन होती है वो साउथ से नॉर्थ पोल होती है। मैंने नीचे साफ-साफ लिखा हुआ है कि outside the magnet magnetic field की डायरेक्शन नॉर्थ से साउथ मिलेगी, जो कि मैंने ऑलरेडी आपको यहाँ पर दिखा दी है। ठीक है, जबकि इनसाइड द मैग्नेट यानी कि मैग्नेट के अंदर magnetic field लाइन जो होंगी वो साउथ पोल से नॉर्थ पोल की जा रही होंगी, यानी कि आदान प्रदान चलता रहेगा, यानी कि क्लोज्ड लूप हमेशा बनेगा, क्लोज्ड लूप बनता रहेगा क्योंकि नॉर्थ से साउथ जा रही है और साउथ से नॉर्थ वापस से इनसाइड द मैग्नेट आ रही है, जिसकी वजह से जो magnetic field lines होंगी वो हमेशा एक क्लोज्ड लूप बनाएंगी। कैसा लूप बनाएंगी? एक बंद लूप बनाएंगी। ठीक है, खुला लूप नहीं बनाएंगी, खुला लूप बनाएंगी तो magnetic field ही आपका लीक होता चला जाएगा। ठीक है, इसलिए हमेशा क्लोज्ड फील्ड बनेगा। दूसरी चीज क्या है, दो magnetic field लाइन कभी भी आपस में इंटरसेक्ट नहीं हो सकती। अगर दो magnetic field लाइन कभी भी ऐसे इंटरसेक्ट हो गई आपस में तो इसमें दिक्कत क्या आएगी, अगर हम मैग्नेटिक कंपास लें, अब मैग्नेटिक कंपास क्या है, मैग्नेटिक कंपास एक डिवाइस है which is use to identify the direction, ठीक है, by using the magnetic field, यानी कि हम magnetic field का इस्तेमाल करते हुए डायरेक्शन को आइडेंटिफाई करते हैं। हम यहाँ पे अर्थ के magnetic field का इस्तेमाल करते हैं, जिससे हम अर्थ के ज्योग्राफिकल नॉर्थ और साउथ पोल को तो पता लगा ही सकते हैं। भाई हमारे इस मैग्नेटिक कंपास के अंदर हमारा क्या लगा हुआ होता है, एक मैग्नेट लगी हुई होती है, ठीक है, और जब ये मैग्नेट अर्थ के magnetic field के संपर्क में आती है तो यहाँ पर डिफ्लेक्शन शो होता है, या अर्थ के magnetic field के अलावा किसी भी magnetic field के संपर्क में आएगी तो ये सुई जो होगी ये जीरो से इधर उधर डिफ्लेक्ट करेगी, या तो लेफ्ट साइड करे या राइट साइड करे, दोनों में से किसी भी डायरेक्शन में। दोनों का मतलब यही है कि आपका magnetic field है। अब magnetic field अगर इस, ये जो कंपास होता है, इस कंपास का इस्तेमाल किया जाता है, जैसे समुद्र होते हैं, समुद्र में रास्ते तो होते नहीं, अब समुद्र में सिर्फ और सिर्फ आपको चारों तरफ पानी ही पानी दिखाई देता है, ठीक है। अब इस केस में आप कैसे पता लगाएं कि नॉर्थ कौन है, साउथ कौन है, ईस्ट कौन है, वेस्ट कौन है, तो यहां पर हम हमेशा मैग्नेटिक कंपास का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। मैग्नेटिक कंपास यहाँ पर क्या करता है, वो हमें अर्थ का ज्योग्राफिकल नॉर्थ या ज्योग्राफिकल साउथ बता देता है, जिससे हम आइडेंटिफाई कर लेते हैं कि नॉर्थ यहाँ पर है, साउथ यहाँ पर है, तो ईस्ट यहाँ होगा और वेस्ट वहां होगा, जिसकी वजह से जो सेलर्स होते हैं वो आसानी से यहाँ पर मूव कर पाते हैं, ठीक है। और ऐसे ही जब हम बड़े घने जंगलों में मूव कर रहे होते हैं, यानी कि एक ऐसे डेंस फॉरेस्ट है, बहुत घने जंगल हैं और आप उसमें रास्ता भटक जाएं, तो उस केस में भी मैग्नेटिक कंपास आपकी मदद करता है डायरेक्शन को आइडेंटिफाई करने की।
ठीक है, बेसिक वर्किंग इसकी मैग्नेट पर ही काम करती है। अब अगर हम यहाँ पर हम ऐसा माने कि अगर दो magnetic field लाइन आपस में क्रॉस कर रही हैं और मैं यहाँ पर मैग्नेटिक कंपास को रख दूं, तो इस हिसाब से तो मैग्नेटिक कंपास एक ही टाइम पर दो डायरेक्शन दिखाएगा। अब आप सोचो क्या एक सुई एक ही टाइम पर दो डायरेक्शन दिखा सकती है क्या? नहीं हो सकता, क्योंकि जब निडल ही एक है तो वो एक टाइम में एक ही तो डायरेक्शन की तरफ जाएगी। तो इसका मतलब हम कहते हैं कि इट इज नॉट पॉसिबल कि magnetic compass shows two direction at a same time. तो दैट्स वाई हम कंक्लूडेड करते हैं कि कभी भी दो magnetic field लाइन आपस में इंटरसेक्ट कर ही नहीं सकती। ठीक है, अगर इंटरसेक्शन हुआ तो कंपास दो डायरेक्शन एक ही टाइम पर दिखाएगा, जो कि पॉसिबल है ही नहीं। ठीक है, दूसरी प्रॉपर्टी पढ़ते हैं, it is taken by convention, यानी कि कन्वेंशन का मतलब है हम मान रहे हैं। ठीक है, तो ये कन्वेंशनली माना जाता है कि जो magnetic field लाइन होती है वो नॉर्थ पोल की तरफ से निकलती हैं और साउथ पोल की तरफ जाकर टर्मिनेट हो जाती हैं, एंड हो जाती हैं। लेकिन मैग्नेट के अंदर जो डायरेक्शन होती है वो साउथ पोल से नॉर्थ पोल होती है, बड़ा इंपॉर्टेंट है। इसी वजह से जो magnetic field लाइंस होती हैं वो हमेशा एक क्लोज्ड कर्व बनाती हैं, बंद कर्व बनाती हैं। आप देख पा रहे होंगे नॉर्थ से साउथ निकलेंगी और अंदर साउथ से नॉर्थ चली जाएगी, तो एक क्लोज्ड लूप ऐसे बनेगा। ठीक है, एक बंद लूप बनता हुआ चलेगा। तो this is the properties of magnetic field lines. I hope आपको magnet, magnetic field, magnetic field lines और डायरेक्शन, ये सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। ठीक है, तो आइए हम नेक्स्ट स्लाइड की तरफ चलते हैं। अब जब हम ये पता लगा चुके हैं, अब हम मैग्नेट को भी समझ गए, हम magnetic field को भी समझ गए, हम magnetic field lines को भी समझ गए, उसकी प्रॉपर्टीज को भी समझ गए। अब उस चैप्टर की तरफ आते हैं जिस चैप्टर का हमने नाम लेकर ये चैप्टर स्टार्ट किया। हमारे चैप्टर का ही नाम था magnetic effect of electric current, यानी कि करंट की वजह से मैग्नेटिक इफेक्ट को जनरेट करना। अब मैग्नेटिक इफेक्ट करंट की वजह से कैसे जनरेट होता है, तो देखिए हम यहां पर एक करंट कैरिंग conductor लेते हैं, यानी कि हमने एक तार लिया, ठीक है, ये एक वायर ली, तार लिया, और इस तार में जब हम electric current को पास करेंगे, जब हम electric current को इस तार में पास करेंगे तो यहां पर इस तार में electric current पास होने की वजह से magnetic field जनरेट होने लगी। अब तुम कहोगे ये पता कैसे लगा, तो ये पता साइंटिस्ट को लगा। ठीक है, जब साइंटिस्ट एक्सपेरिमेंट कर रहे थे क्लास में, ऑर्स्टेड नाम के साइंटिस्ट जब एक्सपेरिमेंट कर रहे थे तो एक्सपेरिमेंटली ऐसा देखा गया कि जब इस वायर में हमने करंट प्रोड्यूस किया था तो यहाँ पास रखा मैग्नेटिक कंपास में डिफ्लेक्शन शो हुआ। और मैं अभी ऑलरेडी आपको बता चुका हूं, magnetic compass is a device which is used to identify the direction. और डायरेक्शन कैसे आइडेंटिफाई करती है? By the means of magnetic field. यानी कि मैग्नेटिक कंपास केवल तभी डिफ्लेक्शन शो करेगा जब उसकी रडार में मैग्नेटिक क्षेत्र आएगा। तो यहां पर जब आपने वायर में करंट प्रोड्यूस किया था तो मैग्नेटिक कंपास का डिफ्लेक्शन साफ-साफ ये बात शो करता है कि magnetic field भी बना होगा। बस इसी की स्टडी होती चली गई और आपके पास ये टॉपिक निकल कर आ गया जिसका नाम है magnetic effect of electric current. ठीक है, तो अब हम यहां पर पता लगा रहे हैं कि जब हम किसी भी वायर में, जब हम किसी भी तार में करंट प्रोड्यूस करते हैं, करंट देते हैं, तो तार में जो magnetic field जनरेट होती है वो किस किस डायरेक्शन में बनेगी।
अब हमने दो केस लिए, पहला केस और दूसरा केस। देखो ये एक आपकी सीधी वायर है, इस वायर में हमने क्या करा, पहले केस में करंट की डायरेक्शन ऊपर की तरफ है और दूसरे केस में करंट की डायरेक्शन नीचे की तरफ, ठीक है। अब क्या होगा, हम यहां पर इस्तेमाल करेंगे राइट हैंड थंब रूल का। याद रखना, right hand thumb rule is a rule which is used to identify the direction in a current carrying straight conductor. यानी कि अगर कोई करंट कैरिंग स्ट्रेट कंडक्टर है, एक सीधा कंडक्टर है, उसके अंदर अगर आप कभी भी magnetic field की डायरेक्शन को आइडेंटिफाई करना चाहते हो तो आप हमेशा किस रूल का इस्तेमाल करोगे, राइट हैंड थंब रूल का, ठीक है। देखो रूल इसलिए बनाए गए हैं, अगर रूल ना होते तो चीजों को आपको और ज्यादा डीपली जाके पढ़ना पड़ता, चीजें और ज्यादा कॉम्प्लेक्स हो जाती। दैट्स वाई साइंटिस्ट का काम है आपके लिए चीजें आसान करना, एक्सपेरिमेंटली उन्होंने प्रूव कर ली, ठीक है। आपको तो मतलब कहने का मतलब है कि सारी मेहनत उनकी है, आपको सिर्फ और सिर्फ सीधी मिठाई मिल रही है, ठीक है। तो राइट हैंड थंब रूल वही है। अब राइट हैंड थंब रूल को कैसे लगाएंगे, आपने एक वायर में, जैसे यहां पर आपने देखा वायर में करंट ऊपर की तरफ आ रहा है। अब करंट ऊपर की तरफ कैसे आ रहा होगा, आपने इस वायर को करंट कनेक्ट किया होगा, ठीक है। आपने वायर को कनेक्ट कैसे किया होगा, इस वाले तार को पॉजिटिव से और दूसरे वाले तार को नेगेटिव से, क्योंकि आप जानते हैं करंट की डायरेक्शन पॉजिटिव टू नेगेटिव होती है, कन्वेंशनली ऐसा होता है, ठीक है। तो आपका जो करंट है वो ऊपर की तरफ जा रहा है। अब जब करंट ऊपर की तरफ जाएगा, हम राइट हैंड थंब रूल का इस्तेमाल करेंगे। आप अपने सीधे हाथ को इस तरीके से कर लो कि आपका अंगूठा जो है, ये जो आपका थंब है, ठीक है, ये हमेशा करंट की डायरेक्शन में रखना, और बाकी आपकी ये जो मुड़ी हुई उंगलियां हैं ये अपने आप आपकी किसकी डायरेक्शन दे देंगी, ये अपने आप डायरेक्शन दे देंगी आपको magnetic field की, ठीक है। तो आप अपने सीधे हाथ को रखिए, अभी रखिए, पेन अपने हाथ में लीजिए और पेन को आप स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर समझिए, इसे अपने सीधे हाथ में पकड़ लीजिए। करंट ऊपर की तरफ जा रहा है, अंगूठा ऊपर की तरफ कर दीजिए, ठीक है। जैसे आप अंगूठा ऊपर की तरफ देखेंगे, आप देखेंगे कि आपकी जो मैग्नेटिक मतलब जो आपकी उंगलियां हैं वो ऐसे रैप होंगी। ऐसे रैप का मतलब है कि जो magnetic field डायरेक्शन होगी वो ऐसे होगी, इस तरीके से, इस तरीके से, ठीक है। अब अगर आप देखें इसे ध्यान से तो ये जो डायरेक्शन है, ये जो डायरेक्शन है, ये डायरेक्शन घड़ी की विपरीत डायरेक्शन है, क्योंकि घड़ी का जो मूवमेंट होता है वो ऐसे होता है, घड़ी का जो मूवमेंट होता है ऐसे होता है, पर यहां पर जो डायरेक्शन मिली वो ऐसे मिली, ठीक है। तो इसलिए इस डायरेक्शन को क्या कहा जाएगा, एंटी क्लॉकवाइज। तो जब आपका किसी भी स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर में करंट ऊपर की तरफ या अपवर्ड मूव करता है तो आपका magnetic field हमेशा एंटी क्लॉकवाइज मूव करेगा, हमेशा एंटी क्लॉकवाइज बनेगा, ठीक है। अब उसी पेन को आपको पकड़ना है, पर अंगूठा अब नीचे की तरफ कर दो। क्यों? क्योंकि अब करंट नीचे की तरफ जा रहा है। जब करंट नीचे की तरफ जा रहा है, आप अंगूठा नीचे की तरफ करोगे तो आप देखोगे अब आपकी उंगली ऐसे रैप हो जाएंगी। उंगलियां रैप होने का मतलब है कि अब magnetic field ऐसे होगा, इस तरीके से, ठीक है। और इस तरीके से जब आप यहां आओगे, आप देखोगे इस बार जो डायरेक्शन है वो बिल्कुल क्लॉक की डायरेक्शन में है। इसलिए जब आपका करंट डाउनवर्ड होगा उस केस में magnetic field आपका क्लॉकवाइज होगा।
तो इस तरीके से राइट हैंड थंब रूल का इस्तेमाल किया जाता है। आई होप आपको ये टॉपिक भी क्लियर हो गया। अगला टॉपिक और ज्यादा इंपॉर्टेंट है जिसका नाम है सोलेनॉइड। अब सोलेनॉइड समझाने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा इलेक्ट्रोमैग्नेट के बारे में, क्योंकि सोलेनॉइड का काम ही इलेक्ट्रोमैग्नेट बनाने। अब ये इलेक्ट्रोमैग्नेट्स होते क्या हैं, ठीक है भाई, आपको पता है हमारे पास एक होती है परमानेंट मैग्नेट जो हमें अर्थ से ही मिलती है। परमानेंट मैग्नेट में हमारे साथ दिक्कत है, दिक्कत यह है कि जो परमानेंट मैग्नेट होती है हम इसके magnetic field को ना तो बढ़ा पाते हैं ना हम इसके magnetic field को घटा पाते हैं, क्योंकि हमें नेचुरली मिली है, तो इसका जितना magnetic field होगा वो उतना ही रहेगा। ठीक है, ना आप उसको बढ़ाओगे ना आप उसको खत्म कर पाओगे। क्यों? क्योंकि ये परमानेंट magnetic field है। पर अगर हमें मैग्नेट का साइज बहुत बड़ा चाहिए, यानी कि हमें magnetic field बहुत ज्यादा चाहिए, और जब हमें magnetic field ज्यादा चाहिए तो हमें परमानेंट मैग्नेट का साइज भी बड़ा करना पड़ेगा, क्योंकि जितनी बड़ी मैग्नेट उतना बड़ा magnetic field. अब इस दुविधा को दूर करने के लिए ये चैप्टर, ये टॉपिक यही इंपॉर्टेंस निभाता है, और वो इंपॉर्टेंस है इलेक्ट्रोमैग्नेट्स के रूप में। यानी कि समझो अगर ये एक्सपेरिमेंट कभी ना होता तो आपके पास कभी भी इलेक्ट्रोमैग्नेट्स ना होते। इलेक्ट्रोमैग्नेट्स ना होते तो कूलर की इतनी अच्छी हवा ना होती, पंखे की इतनी अच्छी हवा ना होती, और बहुत सारी डिवाइसेस जहां पर इसका इस्तेमाल किया जाता है वो आपके पास अब तक भी उपलब्ध ना होती। ठीक है, तो इलेक्ट्रोमैग्नेट्स अपने आप में एक रेवोल्यूशन है। ठीक है, अब अगर हम इलेक्ट्रोमैग्नेट्स की बात करें तो हम यहाँ पर क्या करते हैं, हम एक कोर लेते हैं। ठीक है भाई, हम कोर, कोर का मतलब होता है कि हमने कोई भी एक ऐसा मटेरियल लिया जिसके ऊपर ये सारे काम हम करने वाले हैं। हमने एक कोर ले लिया। जनरली हम जो कोर लेते हैं ना वो सॉफ्ट आयरन का लेते हैं। अब हम सॉफ्ट आयरन का कोर क्यों लेते हैं, इसके पीछे भी कारण यह है कि जो सॉफ्ट आयरन होता है इसकी परमेबिलिटी बहुत अच्छी होती है। परमेबिलिटी का मतलब है कि इसमें ज्यादा से ज्यादा magnetic field line क्रॉस कर सकती है, और जब magnetic field लाइन ज्यादा से ज्यादा क्रॉस करेंगी तो वो ज्यादा से ज्यादा एंटर भी कर रही होंगी, जिसकी वजह से यहाँ पर जो magnetic field होगा वो बहुत स्ट्रॉन्ग क्रिएट किया जा सकता है। इसलिए हम यहाँ पर सॉफ्ट आयरन को लेते हैं। ठीक है, एक बार मैं इसको रफ करके ध्यान से आपको समझाता हूँ अच्छे से। देखो, हमने यहाँ एक सोलेनॉइड लिया, ये वाला ले लिया। ठीक है, अब ये हमारा कोर है, क्या है ये, कोर है। अब हमने क्या करा, इसके ऊपर इंसुलेटेड कॉपर वायर को लपेटना स्टार्ट किया। इंसुलेशन क्यों चढ़ाई जा रही है भाई? इंसुलेशन इसलिए चढ़ाई जा रही है क्योंकि अगर इस पर इंसुलेशन की परत नहीं होगी तो तार आपस में चिपक जाएंगे, क्योंकि एक तार के ऊपर दूसरा तार है, तो इसलिए हम इसको क्लोजली लूप रखते हैं। ठीक है, और जितना पास हम इसको रखेंगे, जितना पास इसको रखेंगे उतना स्ट्रॉन्ग magnetic field यहां पर बनने वाला है। ठीक है, दूसरी बात यह है कि हमें जो यहाँ पर वायर है ना वो कॉपर वायर मिल जाए बहुत बेहतर है, क्योंकि कॉपर वायर का जो कंडक्टर होता है, मतलब कॉपर वायर जो कंडक्टिविटी होती है वो ज़्यादा अच्छी होती है। तो जितना अच्छा electric current इस वायर में फ्लो करेगा उतना स्ट्रॉन्ग magnetic field आपको मिलेगा। ठीक है, अब हम क्या करते हैं, इस इंसुलेटेड कॉपर वायर को एक एक्सटर्नल सर्किट के साथ कनेक्ट कर देते हैं।
हमने चैप्टर का स्टार्टिंग में ये समझ लिया कि जब हम किसी भी तार में electric current को प्रोड्यूस करते थे तो हमें magnetic field वहां पर मिलती थी। सेम वही फिनोमिना हम यहाँ पर भी देखेंगे। जब electric current इस तार में फ्लो करेगा तो electric current के फ्लो करने की वजह से यहां पर magnetic field जनरेट होगी। ठीक है, कैसी जनरेट होगी? Magnetic field जनरेट होगी। और ये जो magnetic field होगी, ये magnetic field जनरेट होगी, नॉर्थ पोल बनेगा, साउथ पोल बनेंगे, दोनों पोल यहां पर बनेंगे और एक मैग्नेटिक क्षेत्र यहां पर क्रिएट हो जाएगा। ठीक है, और इसी पूरे फिनोमिना को या इसी पूरी डिवाइस को हम सोलेनॉइड का नाम देते हैं। हम कह रहे हैं कि सोलेनॉइड एक ऐसी कॉइल है जिसमें बहुत सारे इंसुलेटेड कॉपर वायर के चक्कर यहां पर लगाए जाते हैं किसी भी सिलेंड्रिकल कोर पर। कोर बेसिकली अगर सॉफ्ट आयरन की हो तो सबसे अच्छी है। तो करंट कैरिंग सोलेनॉइड जो होती है वो सिमिलर पैटर्न ऐसे ही प्रोड्यूस करेगी magnetic field का, जैसे कि आपने बार मैग्नेट के ऊपर भी देखा। बार मैग्नेट ऐसी थी ना, बार मैग्नेट के ऊपर आपने magnetic field देखी थी, इस तरीके से जनरेट हो रही थी। तो वो कह रहा है जैसे magnetic field बार मैग्नेट के ऊपर जनरेट होती है, सेम ऐसी ही इलेक्ट्रोमैग्नेट या सोलेनॉइड के ऊपर भी वो ऐसा ही होता है, जिसमें सोलेनॉइड का एक एंड यानी कि एक किनारा उसका नॉर्थ पोल की तरह बिहेव करेगा और दूसरा एंड उसका साउथ पोल की तरह बिहेव करेगा। जैसे आप यहां पर देख पा रहे हो, ये जो इस तरफ के पोल हैं वो सारे नॉर्थ पोल हैं और जो इस तरफ के आपका फेस है वो आपका साउथ पोल है। Magnetic field line same ऐसी जाएंगी, नॉर्थ पोल से south pole outside the magnet जा रही होंगी और इनसाइड वो साउथ से नॉर्थ की तरफ जा रही होंगी। ठीक है, इसके बाद अगर हम magnetic field की स्ट्रेंथ की बात करें तो सोलेनॉइड में जो स्ट्रेंथ होती है magnetic field की, वो तीन चीजों पर डिपेंड करती है। पहला डिपेंड करती है नंबर ऑफ टर्न्स पर। नंबर ऑफ टर्न्स का मतलब है कि ये जो आपने इंसुलेटेड कॉपर वायर को लपेटा है, इसके जितने ज्यादा चक्कर आप इस पर लपेटोगे कोर पर, उतना आपका magnetic field स्ट्रांग बनेगा, क्योंकि जितने ज्यादा चक्कर लपेटे जाएंगे उतना करंट यहां पर फ्लो करेगा और जितना करंट फ्लो करेगा magnetic field उतना स्ट्रांग बनता चला जाएगा। पहला चक्कर, पहली बात यही है कि नंबर ऑफ टर्न्स आपके ज्यादा होने चाहिए। दूसरा क्या है? दूसरा है करंट। करंट का आप जो जितना वैल्यू बढ़ाओगे, करंट की जितनी वैल्यू आप इंक्रीज करोगे उतना स्ट्रॉन्ग electric current बनेगा, और जितना स्ट्रॉन्ग electric current बनेगा उतना ही स्ट्रॉन्ग magnetic field बनेगा। तो इसलिए दूसरा फैक्टर जिसपे सोलेनॉइड डिपेंड करता है वो है करंट। और भाई तीसरा डिपेंड करता है नेचर ऑफ मटेरियल पर। नेचर ऑफ मटेरियल का मतलब क्या है कि जिस मटेरियल को आप यहां पर इस्तेमाल कर रहे हो उस मटेरियल के ऊपर भी डिपेंड करेगा। भाई मटेरियल अच्छा हुआ तो स्ट्रॉन्ग magnetic field, घटिया हुआ तो बेकार magnetic field. ठीक है, तो इस तरीके से आपके तीन फैक्टरों पर हमेशा सोलेनॉइड का magnetic field की स्ट्रेंथ डिपेंड करती है। पहला नंबर ऑफ टर्न्स पर, दूसरा करंट पर और तीसरा नेचर ऑफ मटेरियल। हम यहाँ पर जिस मटेरियल का इस्तेमाल कर रहे हैं that is the copper wire, insulated copper wire, और कोर का मटेरियल है हमारा सॉफ्ट आयरन। ठीक है, तो इसलिए हमारा जो magnetic field होगा वो स्ट्रॉन्ग बनने वाला।
अब ये जो magnetic field हमने यहाँ पर बनाया, एक कोर के ऊपर लपेट के हमने तार को एक मैग्नेट का रूप दे दिया है, इसी को हम इलेक्ट्रोमैग्नेट कहते हैं, इसी को हम इलेक्ट्रोमैग्नेट कहते हैं, या दूसरे शब्दों में इसी को टेम्परेरी मैग्नेट कहा जाता है। क्या कहा जाता है? टेम्परेरी मैग्नेट। अभी मैंने आपको परमानेंट मैग्नेट बताई थी। परमानेंट मैग्नेट वो है जो हमें नेचर से मिली है, अर्थ से मिली है। टेम्परेरी मैग्नेट वो है जो हमने खुद बनाई है। कैसे बनाई है? हमने एक कोर लिया, कोर के ऊपर वायर को लपेटा, उसमें electric current पास किया और मैग्नेट बना ली। इसका फायदा क्या है? इसका फायदा यह है कि अगर हम करंट की वैल्यू को कम या ज्यादा करेंगे तो magnetic field भी कम या ज्यादा होगा, जबकि परमानेंट मैग्नेट में ऐसा नहीं हो रहा। परमानेंट मैग्नेट में आप magnetic field में छेड़खानी कर ही नहीं सकते थे क्योंकि वो परमानेंट था, जो बन गया वो बन गया। यहाँ पर क्या है, करंट की वैल्यू को छेड़खानी करो, आपका magnetic field अपने आप कम ज्यादा होता चला जाएगा। दूसरी चीज, नंबर ऑफ टर्न्स कम ज्यादा करो तो भी magnetic field चेंज हो जाएगा। तीसरी चीज है, आप करंट को ही मत भेजो। अब करंट नहीं भेजोगे यानी कि स्विच को ऑफ कर दोगे तो electric current फ्लो नहीं करेगा, electric current फ्लो नहीं करेगा तो मैग्नेट भी नहीं बनेगी। तो कहने का मतलब है आप magnetic field को जब चाहे जब बना लो, स्विच ऑन करके करंट पास करके। दूसरी चीज आपकी ये है कि आपकी जो मैग्नेट है वो मैग्नेट स्ट्रॉन्ग बनेगी, ठीक है। और मैग्नेट स्ट्रॉन्ग कब बनेगी? जब उसमें करंट फ्लो करेगा, तो करंट की वैल्यू पर भी डिपेंड कर रहा है। तो दैट्स वाई आज के समय में हम मोस्टली अप्लायंसेज में इलेक्ट्रोमैग्नेट्स का इस्तेमाल करते हैं, जैसे पंखे की मोटर हो गई, कूलर की मोटर हो गई, समरसेबल की मोटर हो गई, इन सब में परमानेंट मैग्नेट की बजाय हम टेम्परेरी मैग्नेट का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि यहाँ पर हमें magnetic field स्ट्रॉन्ग चाहिए, उसके लिए हमें मैग्नेट भी स्ट्रॉन्ग बनानी होती है, ठीक है। परमानेंट मैग्नेट का भी इस्तेमाल होता है, जैसे आप डीवीडी प्लेयर्स में परमानेंट मैग्नेट का इस्तेमाल करते हैं, फ्लॉपी डिस्क में परमानेंट मैग्नेट इस्तेमाल की जाती है, छोटी सी मैग्नेट होती है। तो हर जगह आपका दोनों चीजों का इस्तेमाल है, लेकिन टेम्परेरी मैग्नेट के आने से आपकी क्या हुआ, जो इलेक्ट्रॉनिक मार्केट है उसमें एक रेवोल्यूशन मिला, क्योंकि आपको एक मोटर मिली और उस मोटर में इस इसका काम यह है कि हमारा परमानेंट magnetic field नहीं बनेगा, हम जब चाहेंगे जब मैग्नेट बनेगी और जब चाहेंगे जब वो डीमैग्नेटाइज हो जाएगी, ठीक है। तो इसलिए मोटर आपका एक रेवोल्यूशन आया, जनरेटर भी आएगा, ठीक है। तो टेम्परेरी मैग्नेट आने से जनरेटर, मोटर, इस तरह की चीजें आपको देखने को मिली है। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। मैं इसको ज़्यादा बड़ी नहीं कर रहा हूँ, यहाँ तक मैंने आज सोलेनॉइड तक आपको समझाया है। दूसरी वीडियो में इसके आगे की जो चीज़ें बच रही हैं ये सब, ये सब मैं आपको कंप्लीट कर दूंगा, ठीक है। चार स्लाइड और रह गई हैं और नेक्स्ट वीडियो में आपको ये चारों स्लाइड पूरी कर देंगे। फिलहाल अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मैं आपसे ये भी नहीं कहूँगा कि आप इसे शेयर करो, लाइक करो, कोई ज़रूरत नहीं है। आप सिर्फ समझो, पढ़ो, ठीक है। मेरे लिए मेन मोटिव है, अब आपके पास समय कम है और मुझे आपको जो कंटेंट देना है वो बिल्कुल एग्जाम ओरिएंटेड देना है, result ओरिएंटेड देना है। दैट्स वाई आप बस पढ़िए और पढ़ने के बाद अगर आपको नोट्स चाहिए Telegram चैनल पर आपको ये वाली पीडीएफ मिल जाएगी फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई पैसा नहीं, उठाओ वहां से, आप चाहो तो उसका प्रिंट निकालो, चाहो तो खुद के नोट्स बना लो, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, ध्यान रखें अपना।